सो गाइस, मैंने 15 घंटे लगा करके आप लोगों के लिए एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया है जिसको देखने के बाद आप एक ही चीज़ बोलेंगे।
Wow.
तो गाइस, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि लगभग 98% लोग ट्रेडिंग में अपना पैसा गंवा देते हैं। उसमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि फंडामेंटल या टेक्निकल एनालिसिस करके थोड़ा बहुत अपना प्रॉफिट बना लेते हैं। लेकिन अब बात आती है 2% लोगों की। तो जो 2% होते हैं वो बहुत चालाकी से ट्रेडिंग करते हैं, वो मार्केट के साथ खेलते हैं, मार्केट उनके साथ नहीं खेल पाता। वो ऐसे ऐसी स्ट्रेटजी के साथ काम करते हैं जो उनका ना तो लॉस होता है, वो बराबर मार्केट में अपना महीने में 100% 200% निकाल लेते हैं। तो उनके जो सक्सेस का राज है वो ये है कि मार्केट में वो ऐसी स्ट्रेटजी का यूज़ करते हैं कि मार्केट में वो फंसते नहीं है, वो मार्केट से लगातार प्रॉफिट निकालते हैं। तो एक ऐसे ही स्ट्रेटजी का यूज़ करके मैंने सॉफ्टवेयर बनाया है जिसका इस्तेमाल करके आप अपने लिए एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। सबसे पहले बात गाइस कि ये जो सॉफ्टवेयर है ये पेड नहीं है, बिल्कुल फ्री है सभी लोगों के लिए, क्योंकि आप लोग बहुत दिनों से बोल रहे थे कि जिसके पास पैसा नहीं है वो कैसे करे, उसके लिए कुछ लाइए। तो अभी मैं डेली आप लोगों के लिए जिसके पास पैसा नहीं है नए नए सॉफ्टवेयर ला रहा हूँ, नए नए बढ़िया बढ़िया। तो गाइस आज जो मैं स्ट्रेटजी का यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है कोरिलेशन पेयर स्ट्रेटजी। तो इस स्ट्रेटजी में क्या करते हैं कि दो पेयर का यूज़ किया जाता है या तीन पेयर का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए दो टाइप के कोरिलेशन होते हैं, एक होता है पॉजिटिव, एक होता है निगेटिव। जैसे कि यूरो यूएसडी को पकड़ लीजिए और जीबीपी यूएसडी को पकड़ लीजिए, ये दोनों पॉजिटिव कोरिलेशन पेयर्स हैं। ये क्या अधिकतर आप लोग इसको देखेंगे कि अधिकतर ये लोग साथ में चलते हैं। अगर यूरो यूएसडी ऊपर जा रहा है तो जीबीपी भी ऊपर जाता है, अगर जीबीपी नीचे जा रहा है तो यूरो यूएसडी भी नीचे आता है। ये होता है पॉजिटिव कोरिलेशन। अब दूसरा हम लोग बात करते हैं निगेटिव कोरिलेशन। इसमें क्या होता है, जैसे यूरो यूएसडी और यूएसडी जेपीवाई या यूएसडी सीएचएफ, इसमें क्या होता है, जैसे अगर यूरो यूएसडी ऊपर जा रहा है तो यूएसडी सीएचएफ नीचे जाएगा, और अगर यूएसडी सीएचएफ ऊपर जा रहा है तो यूरो यूएसडी नीचे जाएगा। अधिकतर ऐसा होता है। बाई चांस कभी-कभी ऐसा होता है कि दोनों साथ में होते हैं, बाकी अधिकतर आप देखेंगे कि दोनों का मूवमेंट है वो हमेशा चेंज होता है, निगेटिव होता है, एक ऊपर जाएगा तो एक नीचे जाएगा। तो इसी स्ट्रेटजी पर मैंने आज एक सॉफ्टवेयर बनाया है। कोरिलेशन को आप अच्छे से देख सकते हैं। अभी मैं अगर आपको बताऊंगा, अच्छे से समझाऊंगा तो बहुत ज़्यादा वीडियो बन जाएगा। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए मैं आपको छोटे से सिंपल भाषा में आपको समझाया मैंने कि क्या होता है कोरिलेशन। एक पॉजिटिव कोरिलेशन होता है, एक निगेटिव कोरिलेशन होता है। तो इसी बेस पर आज हमने सॉफ्टवेयर बनाया है। तो चलिए आप लोगों को बताता हूं मैं कि कैसे आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप वो सॉफ्टवेयर बनाना है। तो गाइज हम अभी अपने एफएक्स टीमा पर आ चुके हैं। यहाँ पर देखिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ कि कैसे आपको सॉफ्टवेयर बनाना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर हम नो पोजीशन लेंगे। कहाँ से, ये देखिए यहाँ पर आपको नो पोजीशन मिल जाएगा। अब इसका मैं इनपुट आपको दिखा देता हूँ कि मैंने क्या यहाँ पर यूज़ किया है सेटिंग में। तो देखिए आपको यहाँ पर सिंबल, सबसे पहले हाँ मैं आपको कांस्टेंट्स और वेरिएबल दिखा देता हूँ। तो कांस्टेंट में देखिए जैसे जैसे मैंने लिखा है euro S D, G B P U S D, symbol 1, symbol 2 जो मैंने यूज़ किया है। आप यहाँ पर कोई सा भी सिंबल यूज़ कर सकते हैं आप अपने मन मर्जी के हिसाब से। फिर उसके बाद आपको मैं वेरिएबल दिखा देता हूँ।
वेरिएबल यहाँ पर चेक कर लीजिए, कुछ इस तरीके से वेरिएबल रहेगा। अब इसको कर देते हैं अपडेट और इसको कट कर देते हैं। अभी देखिए सबसे पहला हमारा नो पोजीशन, इसका सेटिंग देखिए कुछ इस तरीके से रहेगा। फिर उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे अपना कंडीशन, यहाँ से ये वाला कंडीशन हो जाएगा अपना। अब इसको डबल क्लिक करता हूँ, इसका जो इनपुट रहेगा वो कुछ इस तरीके से रहेगा। अब इसको कनेक्ट आपको कैसे करना है, तो यहाँ पर जैसे कर्सर रखेंगे, अब राइट क्लिक करेंगे तो आपको ये बॉक्स खुल जाएगा, यहाँ पर सिंबल वन सेलेक्ट कर देना है। फिर यहाँ पर ईएमए पीरियड, आपको जैसे यहाँ पर कर्सर रखेंगे इस वाले डब्बे पे, आपको ये डब्बा कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो यहाँ पर आपको कर्सर रखना है, राइट क्लिक करना है, फिर उसके बाद ईएमए पीरियड ये हो गया, कनेक्ट कर दिया हमने और ये सारे कुछ ऐसा कर देना है। अब हम चेक डिस्टेंस को देखते हैं, ये मैंने कहाँ से लिया है, तो ये मैंने लिया है ये चेक डिस्टेंस, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको सेटिंग करना है चेक डिस्टेंस में, ये सारा कुछ आ, ये आपको पता है, अभी मैंने बताया कैसे कनेक्ट करना है, सभी को कनेक्ट करना है और इसको कर देते हैं अपडेट। अब आते हैं हम लोग वंस पर बार में, तो वंस पर बार का कुछ इस तरीके से सेटिंग रहेगा। वंस पर बार आपको यहाँ टाइम फिल्टर में बन मिल जाएगा। फिर उसके बाद दूसरा वंस पर बार देखिए, इसमें भी सेम रहेगा। फिर उसके बाद मॉडिफाई वेरिएबल, ये आपको यहाँ से लेना है और इसका मैं आपको इनपुट दिखा देता हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से इनपुट रहेगा। फिर उसके बाद दूसरा मॉडिफाई वेरिएबल, तो इसका देखिए कुछ इस तरीके से रहेगा वेरिएबल और इसको कर देता हूँ अपडेट। फिर उसके बाद आते हैं हम लोग सेल का सिंबल के लिए, तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से आपको सेटिंग करना है, फिर इसको कर देना अपडेट। फिर उसके बाद चेक डिस्टेंस, जैसा कि मैंने बताया, क्योंकि इस साइड हम लोगों ने अभी यहाँ बाई के लिए किया था, अभी ये सेल के लिए कर रहे हैं। तो सेल वाले में देखिए कुछ इस तरीके से आपको चेक डिस्टेंस में करना है सारा सेटिंग। फिर उसके बाद आते हैं हम लोग वंस पर बार में, तो वंस पर बार में कोई भी सेटिंग नहीं रहेगा, जैसा है वैसा ही रहेगा। अब आते हैं हम लोग मॉडिफाई वेरिएबल में, तो वेरिएबल में देखिए यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके सेटिंग रखना है। फिर उसके बाद दूसरे वाले वेरिएबल में कुछ इस तरीके सेटिंग रखना है। फिर उसके बाद अब आ जाते हैं हम लोग सिंबल टू में, क्योंकि हम लोग दो पेयर का इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर, तो सिंबल टू भी हम लोग यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से सेटिंग रखना है। फिर उसके बाद यहाँ पर हमारा आ जाता है कंडीशन, कंडीशन में कुछ इस तरीके से सेटिंग रहेगा। फिर उसके बाद चेक डिस्टेंस, चेक डिस्टेंस में हमारा कुछ इस तरीके से रहेगा पूरा। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं सारा, जैसे मैंने कनेक्ट करने के लिए बताया आपको वैसे कनेक्ट करना है। फिर आ, हमारा आ जाता है वंस पर बार, तो वंस पर बार में आपको कोई भी सेटिंग नहीं करना, जैसा है वैसा रहेगा। फिर उसके बाद वंस पर बार में देखिए ये वाला सेम सेटिंग रहेगा। फिर मॉडिफाई वेरिएबल सेम ऐसा ही सेटिंग रहेगा। फिर इसमें देखते हैं, इसमें भी सेम सेटिंग रहेगा। फिर इसमें आ, ये वाला यहाँ सिंबल, इसको देखते हैं सबसे पहले कंडीशन को, तो कंडीशन में देखते हैं कुछ इस तरीके से इसका सेटिंग्स रहेगा। फिर उसके बाद हम लोग आते हैं अपना चेक डिस्टेंस में, तो चेक डिस्टेंस में देखिए आपको कुछ इस तरीके से सेटिंग करना है सारा, जैसा मैंने किया है प्रॉपर उसी तरीके से करना है। फिर उसके बाद वंस पर बार कोई सेटिंग चेंज नहीं होगा, जैसा का तैसा। फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पर मॉडिफाई वेरिएबल देखते हैं। मॉडिफाई वेरिएबल में आपको कुछ भी नहीं, जैसा मैंने सेटिंग किया है आपको सेम वैसा सेटिंग करना है। फिर उसके बाद मॉडिफाई वेरिएबल, ये देखिए यहाँ पर ये हो गया, अपन दूसरा मॉडिफाई वेरिएबल में यही सेटिंग करना है। अब देखिए यहाँ पर मैंने क्या समझाया इसको कि सिंबल वन और सिंबल टू, सिंबल वन और सिंबल टू में कैसे ट्रेडिंग करना है। यहाँ पर कोरिलेशन में क्या होता है कि जब आप जैसे पॉजिटिव अगर पेयर पकड़ रहे हैं तो उसमें अगर एक में बाई कर रहा है तो दूसरा में भी बाई करेगा, क्योंकि वो लोग साथ में चलते हैं। अब अगर आप लोग निगेटिव कोरिलेशन पेयर पकड़ रहे हैं तो जैसे यूरो एच डी और G B P U S D J P Y या U S D C H F, तो उसमें क्या होता है, जैसे अगर एक पेयर में आपका बाई लग रहा है तो एक पेयर में सेल लगेगा, क्योंकि वो लोग अपोजिट चलते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर आ, दो पेयर के लिए तैयार कर चुके हैं, आप तीन पेयर के लिए भी बना सकते हैं, कुछ नहीं करना आपको। जैसे ये दो पेयर के लिए हो गया, बस इसको कॉपी करके एक जगह और पेस्ट करना है। और जहाँ पर ये दिख रहा है आपको इस सारे सेटिंग में, जहाँ पर आपको सिंबल टू दिखेगा, सिंबल वहाँ पर आपको सिंबल थ्री डाल देना है, बस ऐसा। आप यहाँ पर तीन सिंबल, चार सिंबल, पांच सिंबल, आप अपने मर्जी के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी देखिए अब यहाँ पर हम लोग आते हैं सिग्नल में कि मतलब हम लोग को ट्रेड किस बेस पे लेना है। यहाँ पर जैसे हम लोगों ने ई एम ए बताया कि मतलब आ, हम लोगों ने यहाँ पर मूविंग एवरेज का इस्तेमाल किया है कंफर्मेशन के लिए। फिर उसके बाद जो बाई और सेल का रहेगा वो वॉल्यूम बेस पे रहेगा, जैसे यूरो एच डी में कुछ और लग रहा है, जीबीपी यूएसडी में कुछ और लग रहा है, इस बेस पे, ठीक ना। तो यहाँ पर देखिए ये हो गया हमारा आ, कुछ इस तरीके से सेटिंग रहेगा। ये हमारा कंडीशन है, यहाँ से हमने लिया कंडीशन को। फिर उसके बाद दूसरे वाले सिंबल के लिए देखते हैं कंडीशन सेम रहेगा। फिर उसके बाद एंड को हम लोग ले लेंगे यहाँ से कंट्रोलिंग ब्लॉक वाले ऑप्शन में से, और इसका भी सेटिंग कुछ नहीं करना। फिर नो ट्रेड नियर बाई या नो पोजीशन नियर बाई, तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से सेटिंग करना है। ये आपको कहाँ से मिलेगा, ये आपको मिलेगा यहाँ से नो पोजीशन नियर बाई, ठीक है, ये वाला। अब हम लोग यहाँ पर करते हैं नो पोजीशन सेल वाला, तो यहाँ पर आपको जो सेटिंग रहेगा वो कुछ इस तरीके से सेटिंग करना है। फिर उसके बाद बाय नाउ, बाय नाउ वाले में कुछ इस तरीके से सेटिंग रहेगा और सेल वाले में हमारा कुछ इस तरीके से सेटिंग रहेगा। सेम टू सेम आपको सेटिंग करना है। फिर उसके बाद आ जाते हैं हम लोग सिग्नल टू में, कि मतलब अभी वह एक पेयर के लिए हुआ कि एक पेयर में अगर सिग्नल मिला तो दूसरे पेयर में कैसे ट्रेडिंग करना है। यहाँ पर हम लोग कि अगर मान के चलिए यूरो एच डी के जगह G B P U S D में मिल गया तो हमें यूरो में भी लेना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि हम लोग कोरिलेशन बना कर रहे हैं। तो पहले हम लोगों ने यूरो एच डी के लिए बनाया, अब G B P U S D, चाहे हम लोग कोई सा भी पेयर करें तो ये दूसरा पेयर के लिए है कि जब दूसरे पेयर में हमें सिग्नल मिलेगा तब हमें क्या करना है। तो ये सिग्नल कुछ इस तरीके से रहेगा सेटिंग, और इसमें कुछ इस तरीके से सेटिंग रहेगा सेल वाले में। अब आ जाते हैं एंड में, तो एंड में आपको कोई भी सेटिंग चेंज करना नहीं है। फिर उसके बाद ये देखिए यहाँ पर हमारा कुछ इस तरीके से सेटिंग रहेगा, नो पोजीशन नियर बाई या नो ट्रेड नियर बाई बोल लीजिए आप। तो ये सेल वाले में कुछ इस तरीके से सेटिंग रहेगा। फिर उसके बाद सेल नाउ, तो इसमें कुछ इस तरीके से रहेगा। फिर आते हैं हम लोग बाय नाउ, तो बाय नाउ वाले में कुछ इस तरीके से करना है आपको। फिर उसके बाद इफ पोजीशन, मतलब जैसे अभी हमारा बाई और सेल का ट्रेड लग गया, अब उसको कट कैसे करना है, तो कट करने के लिए देखिए इफ पोजीशन मतलब इफ ट्रेड, जब ट्रेड लगे तो हमें क्या करना है। तो इसके लिए हम लोग क्या लेते हैं, हम लोग यहाँ पर देखिए आपको इफ पोजीशन मिल जाएगा। तो मैंने इफ पोजीशन का यहाँ पर इस्तेमाल किया है। इसका सेटिंग कुछ इस तरीके से करना है। एक और इफ पोजीशन लेना है, इसमें आपको इस प्रकार से सेटिंग करना है। फिर उसके बाद एंड ले लेना है आपको, और इसमें कोई चेंज नहीं होगा।
और ये जैसा है यहाँ पर चेक चेक प्रॉफिट मनी मैंने लिया है, तो ये आपको कहाँ से लेना है, ये आपको यहाँ से लेना है, ये चेक प्रॉफिट अनरियलाइज्ड, ठीक है, ये वाला आपको लेना है चेक प्रॉफिट मनी। आप मनी में भी कर सकते हैं, पिप्स में भी कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके सेटिंग रहेगा। तो मैंने मनी में कर दिया, तो मनी में मैंने डिफाइन कर दिया, जैसे यहाँ पर अनरियलाइज्ड है तो आप इसमें पिप्स भी रख सकते हैं या मनी के हिसाब से कर सकते हैं। तो मैंने मनी डाल दिया है, तो यहाँ पर मैंने ब्रैकेट में मनी डाल दिया। पिप्स होता तो मैं पिप्स डाल देता, ये अनरियलाइज्ड को हटा के यहाँ पर। तो ये चेक प्रॉफिट वाला ऑप्शन रहेगा। फिर उसके बाद क्लोज पोजीशन या क्लोज ट्रेड कहाँ से मिलेगा आपको, यहाँ ट्रेडिंग एक्शन में क्लोज पोजीशन, या आपको कुछ इस तरीके सेटिंग करना है। फिर उसके बाद सेकंड वाला देखिए, कुछ इस तरीके सेटिंग करना है क्लोज पोजीशन में। फिर यहाँ पर देखिए ये मैंने किस लिए लिया है, ये हमारा है जैसे रोबोट का नाम सामने दिखे चार्ट पर, इसके लिए है। तो यहाँ पर मैंने ये ये ऐसे ही रहेगा। फिर उसके बाद यहाँ कमेंट में मैंने नाम डाल दिया है, जो भी रोबोट का नाम है हमारा वो चार्ट पर दिखेगा हमें। तो अब देखिए हमारा सॉफ्टवेयर बन के तैयार हो चुका है। जैसे जैसे मैंने बताया, जैसे जैसे आपको सेटिंग बताया, सेम टू सेम आपको वही सेटिंग करना है। अब हम लोग इसको आ, इसका बैक टेस्ट करके देखते हैं। तो चलते हैं अपने एम टी फाइव पे। तो यहाँ पर देखिए मैंने फॉरेक्स कोरिलेशन रोबोट इसको मैंने ले लिया है। यूरो एच डी पे मैं टेस्ट करूँगा। इनपुट आप लोगों को दिखा देता हूँ मैं। जो दो पेयर रहेगा हमारा वो रहेगा सिंबल वन में रहेगा यूरो एच डी और सिंबल टू में रहेगा हमारा जीबीपी एच डी। आप चाहें तो किसी भी पेयर में कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप यूरो एच डी को हटा करके आप अपना कुछ कोई कोई भी सा भी पेयर डाल सकते हैं, जीबीपी को हटा के कोई सा भी पेयर डाल सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर अभी हम लोग इसका बैक टेस्ट करके देखते हैं कि क्या रिजल्ट देता है ये हमें। तो सबसे पहले करता हूँ इसको स्टार्ट और थोड़ा सा इसे मैं धीरे कर दूंगा। सबसे पहले मैं इसका ग्रिड हटा लेता हूँ। अब देखते हैं इसका परफॉर्मेंस। देखिए अभी बाई का ट्रेड लगा, एक हमारा यूरो एच डी में बाई का ट्रेड लगा है, जीबीपी एच डी में किसका लगा है, जीबीपी एच डी में सेल का ट्रेड लगा है, ये देखिए, और दोनों मैनेज हो रहे हैं एक साथ, ठीक है, एक बाई का एक सेल का। अभी देखिए एक और ट्रेड लगा था, हिस्ट्री आपको दिखा देता हूँ, उसमें हमारा एक ट्रेड पहले ही प्रॉफिट में निकल चुका है जो कि तीन डॉलर का हमें प्रॉफिट हुआ। अभी देखिए एक और ट्रेड लगा है, एक जीबीपी में एक यूरो में। अभी देखते हैं इसको कि ये कैसे मैनेज करता है इसको। देखिएगा ड्रॉडाउन आपको ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि एक बाई एक में सेल। देखिए ये हुआ, अब मैं आपको ड्रॉडाउन दिखा, ये देखिए ड्रॉडाउन देखिए तीन ट्रेड गिरे हैं जीरो पॉइंट जीरो वन के, और जीबीपी यूएसडी में भी आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इसमें भी ट्रेड गिरे हैं एक दो, दो सेल के ट्रेड गिरे हैं, इसमें बाई के ट्रेड गिरे हैं, एक इसमें सेल के इसमें बाई के। तो ये हो गया, इसको चालू करता हूँ और इसको दिखाता हूँ कैसे अभी मैनेज करता है। देखिए इसका लॉस देखिए आप सिर्फ कितने में चल रहा है, ये बाई गया, निकाल दिया प्रॉफिट में। देखिए अभी हमारा छः डॉलर का प्रॉफिट हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से काम करता है जो इसका ट्रेड लेने का और ट्रेड प्रॉफिट निकालने का, स्टॉप लॉस, आपको बहुत मज़ा आएगा। और जब ये दो पेयर को मिला करके ट्रेडिंग करता है, एक में बाई एक में सेल, तो हमारा ड्रॉडाउन ज़्यादा नहीं जाता, हम ओवरऑल मतलब लगभग प्रॉफिट में ही होते हैं। तो अभी देखिए थोड़ा सा इसको स्लो कर देता हूँ और इसका देखिए अभी ड्रॉडाउन देखिए दो ढाई डॉलर का सिर्फ ड्रॉडाउन चल रहा है। अब इसको मैं थोड़ा सा फास्ट करता हूँ, ये देखिए निकल गया, प्रॉफिट में निकल गया। अभी कितना का हमारा हो गया है, अभी हमारा नौ डॉलर का प्रॉफिट हो गया है। तो आप लोगों ने देखा बाई और सेल एक साथ लेता है ये दो अलग अलग पेयर पे। आप चाहें तो तीन पेयर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको फिर सोर्स कोड मतलब अंदर एफ एक्स में जा करके बनाना पड़ेगा। बाकी अगर आप लोग चाहते हैं दो पेयर में करना तो आप डायरेक्ट जैसे मैंने बनाया वैसे आप यूज़ कर सकते हैं। आपने इसका काम देखा कैसे काम कर सक करता है, तो आप लोग भी बनाइए मुझे देख करके, मेरा वीडियो देख करके, और उसे यूज़ करिए, आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है। और अगर आप लोग ऐसे चाहते हैं कि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस लाता रहूं ऐसे ही रोबोट की स्ट्रैटेजी पर, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए। अभी मैंने बस आपको सिर्फ डेमो दिया है, आने वाले समय में अगर आपका सपोर्ट बना रहेगा तो मैं आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें लाऊंगा। तो आपके ग्रुप में जितने भी फ्रेंड सर्कल में जो भी लोग ट्रेडिंग करते होंगे उनको ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, एक प्यारा सा कमेंट जरूर छोड़ दीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है। सभी को कमेंट करके बताना है कि इसका प्राइस क्या मतलब हो सकता है मार्केट में, तो एक बार अपना अंदाज़ा दीजिए मुझे कि क्या हो सकता है प्राइस इसको। और गाइस इस वीडियो पे मैं 50 लाइक और 50 कमेंट का टारगेट रखता हूँ। अगर आप लोगों ने पूरा किया तो मैं आगे एक ऐसे स्ट्रेटजी पर मैं काम कर रहा हूँ जो कि आप लोगों का दिमाग हिला देगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इसका प्राइस क्या हो सकता है मार्केट वैल्यू के हिसाब से। बाकी आप लोगों को कैसा लगा वीडियो ये भी कमेंट जरूर करिएगा। मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।